प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के इस स्टूडियो में मैं डॉक्टर नीलेश कुमार आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज हम पाठ 25 शब्दार्थालंकारश्च शब्दालंकारश्च इस पाठ का अध्ययन करेंगे, इस पर चर्चा करेंगे। प्रस्तुत पाठ में अलंकारों के विषय में इस विशेष रूप से अलंकारों के भेद और उसके भेदक के अंतर्गत शब्दालंकारों का हम इसमें वर्णन करेंगे, इसका अध्ययन करेंगे। प्रस्तुत पाठ में अलंकारों के भेद के रूप में शब्दालंकार, अर्थालंकार और उभयालंकार के रूप में एक अलंकार का प्रयोग किया गया है, उस पर हम चर्चा करेंगे। किंतु सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है अलंकार है क्या। अलंकार के विषय में विभिन्न आचार्यों ने क्या अपने मत रखे हैं, उसके भी विषय में हम लोग प्रस्तुत पाठ में अध्ययन करेंगे। प्रस्तावना रूप में हम देखेंगे कि अलंकार कहते किसको हैं, अलंकार क्या है। तो कहते हैं मानव सदा सौंदर्य का पूजक रहा है, कि हमेशा व्यक्ति जो है वो हमेशा सौंदर्य को प्रथम स्थान देता आया है, सौंदर्य का पूजक रहा है। प्राचीन काल से ही कवियों आचार्यों ने अपने ग्रंथों में अलंकारों का प्रयोग किया है। वैदिक वांग्मय में भी अलंकारों का प्रयोग दिखाई पड़ता है। अलंकारों के प्रयोग से तात्पर्य यह है कि जब भी कोई कवि कोई काव्य रचना करेगा तो उसमें अलंकारों का प्रयोग स्वतः ही दिखलाई पड़ता है। वैदिक वांग्मय में भी अलंकारों का प्रयोग दिखलाई पड़ता है। द्वासुपर्णा सजुया सखाया इत्यादि श्लोकों में भी अलंकारों का पुट हमें प्राप्त होता है, अलंकारों का उल्लेख हमको मिलता है। जब कोई कवि काव्य की पद्यबद्ध रचना करता है तो अलंकार स्वतः ही उसमें प्रयुक्त हो जाता है। जैसे महाकवि महर्षि वाल्मीकि जब उन्होंने प्रथम श्लोक का उच्चारण किया, उस श्लोक के उच्चारण के साथ ही उसमें अलंकारों का भी प्रादुर्भाव हो जाता है, उसमें अलंकार स्वतः ही प्रयुक्त हो जाता है। जिस प्रकार अब अलंकार कहते किसको हैं, तो जिस प्रकार कवच और कुंडल आदि शरीर की शोभा को बढ़ाते हैं, उसी प्रकार अनुप्रास, रूपक आदि अलंकार काव्य की शोभा को बढ़ाते हैं। जैसे शरीर की शोभा को कौन बढ़ाता है, जैसे हम आभूषण, विभिन्न प्रकार के कवच, कुंडल, आभूषण आदि पहनते हैं, शरीर के अलग-अलग अंगों के आभूषण को हम पहनते हैं, तो उससे शरीर सुंदर दिखता है, शरीर की शोभा बढ़ती है। उसी प्रकार से काव्य का जो शरीर है वह शरीर क्या है, शब्द और अर्थ, यह काव्य के शरीर है। और उस शब्दार्थ रूपी काव्य की शोभा को बढ़ाने वाले अलंकार कौन है, तो अनुप्रास आदि शब्दालंकार और उपमा रूपक आदि जो अर्थालंकार है, यही काव्य की शोभा को बढ़ाते हैं। तो काव्य के श्रृंगार करने वाले वस्तुएँ कौन से हैं? तो वह है अनुप्रास आदि अलंकार। आगे हम देखे हैं कि विभिन्न आचार्यों ने अलंकार के विषय में उनके क्या विचार हैं, उस पर उन्होंने अपने मंतव्य दिए हैं। आचार्य वामन ने सौंदर्य को अलंकार मानकर उसी को काव्य का प्रमुख तत्व माना है। इसीलिए उन्होंने अपने ग्रंथ में कहा है, सौंदर्यम अलंकारः। अलंकार क्या है? जो सौंदर्य को बढ़ाए, जो सुंदरता को बढ़ाए। किस प्रकार की सुंदरता के? काव्यगत सुंदरता को जो बढ़ाता है वही अलंकार है। तो काव्य की सुंदरता कैसे बढ़ेगी? जब हम अनुप्रास आदि अलंकारों का, जिसमें शब्द प्रधान होते हैं, ऐसे अलंकारों का प्रयोग करते हैं, तब काव्य की शोभा बढ़ती है। आचार्य जयदेव थे, इनके अनुसार आचार्य जयदेव के विषय में कहा जाता है कि यह अलंकार को प्रमुख रूप से मानते थे और आचार्य मम्मट ने अपने काव्य प्रकाश में जब कह दिया कि कहीं-कहीं अगर अलंकार न भी हो और काव्य का अनुभव तब भी हो, काव्य का रसानुभव तब भी होता है, तो इसमें कोई बुराई नहीं है। अलंकार के न रहने पर भी काव्य का आनंद लिया जा सकता है। इसी से रुष्ट होकर के जयदेव ने उनके ऊपर व्यंग्य करते हुए कहा कि जो अलंकार से विहीन शब्दार्थ को काव्य स्वीकार कर सकता है। यह व्यंग्य उनका विशेष रूप से आचार्य मम्मट के लिए ही था कि जो अलंकार से विहीन शब्दार्थ को काव्य स्वीकार कर सकता है, वह अग्नि को भी अनुसरण क्यों नहीं मान लेता। अर्थात यदि आप बिना अलंकार के ही काव्य को काव्य मान सकते हैं, शब्दार्थ को काव्य मान सकते हैं, तो आप अग्नि को भी ठंडा मान सकते हैं कि अग्नि गर्म नहीं होगी। आप अग्नि को क्यों नहीं गर्म मान लेते? अगर आप काव्य को अलंकार से हीन मान लेते हैं तो अग्नि को भी क्यों नहीं आप अनुष्ण मान लेते कि वह उष्ण नहीं है, अग्नि जलाता नहीं है, अग्नि में गर्मी नहीं होती है। इसी बात को उन्होंने प्रस्तुत श्लोक में कहा था कि अंगी करोति यह काव्यम शब्दार्थावनलंकृति असौ न मन्यते कस्मात् अनुष्णम अनलंकृति। कि अलंकार से रहित काव्य वैसे ही है जैसे अग्नि उष्णता से रहित हो। अब अलंकार के लक्षण के विषय में, अलंकार की व्युत्पत्ति क्या है, लक्षण क्या है, इसके विषय में हम चर्चा करेंगे। पूर्व में भिन्न विभिन्न आचार्यों के अलंकार विषय क्या मत थे, इस पे चर्चा हुई है। अलंकार शब्द अलम उपपद रहते क्री धातु में घ प्रत्यय से निष्पन्न होकर अलंकार शब्द बनता है।
विभिन्न आचार्यों ने अलंकार विषयक अपने मत दिए हैं। आचार्य दंडी के अनुसार उन्होंने अपने ग्रंथ काव्यादर्श में अलंकार का लक्षण करते हुए कहा है कि काव्य शोभाकरान धर्मान अलंकारान प्रचक्षते, कि काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्मों को अलंकार कहते हैं। कि जो काव्य की शोभा को बढ़ाए तो काव्य की शोभा अलंकारों से बढ़ती है। जो अलंकारवादी आचार्य हैं उन्होंने अलंकार को ही प्रमुखता दी है। यद्यपि सभी आचार्यों ने अलंकारों का प्रयोग किया है, किंतु दंडी आदि जो आचार्य थे इन्होंने अलंकार को काव्य का प्राणभूत तत्व माना, इसलिए उन्होंने कहा कि काव्य शोभा करान धर्मान अलंकारान प्रचक्षते, कि काव्य के शोभादायक तत्वों को अलंकार कहते हैं। वामन और आनंदवर्धन आदि आचार्यों के अनुसार अलंक्रियते अनेन इति अलंकारः, जिससे अलंकृत हो उसे अलंकार कहते हैं, जिससे हम सुशोभित होता है वह अलंकार है। अर्थात जो काव्य की शोभा को बढ़ाने वाला है, उत्कर्षाधायक है, जो काव्य की सुंदरता को बढ़ाने वाला है वो अलंकार है। सौंदर्याधायक तत्व और जीवनाधायक तत्व, इसी को लेकर के काव्य शास्त्र के आचार्यों में मतभेद रहा है। कुछ कवियों ने अलंकार को काव्य का सौंदर्य आधायक तत्व माना है, अर्थात सुंदरता बढ़ाने वाला तत्व केवल माना है, और कुछ आचार्यों ने अलंकार को काव्य का प्राणभूत तत्व माना है। भामह, दंडी आदि आचार्य काव्य अलंकार को काव्य के प्राणभूत तत्व के रूप में स्वीकार करते हैं। आचार्य मम्मट के अनुसार काव्य का जो लक्षण है उन्होंने किया है, उपकुर्वन्ति तम संतम ये अंगद्वारेण जातुचित हारादिवदलंकारास्ते अनुप्रासोपमादयः, कि जैसे हार आदि अलंकार अंग का शरीर की शोभा को बढ़ाते हैं, वैसे ही उपकुर्वन्ति उपकार करते हैं। तो कौन? जैसे हार आदि अलंकार शरीर की सुंदरता को बढ़ाते हैं, वैसे ही अनुप्रास और उपमा आदि अलंकार काव्य की शोभा को बढ़ाते हैं। मम्मट ये ध्वनिवादी आचार्य रहे हैं। इन्होंने काव्य के सौंदर्याधायक तत्व के रूप में, काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्व के रूप में अलंकार को स्वीकार किया है, जीवनाधायक प्राणभूत प्रमुख तत्व के रूप में स्वीकार नहीं किया है। आचार्य जगन्नाथ के अनुसार काव्यात्मानो व्यंग्यस्य रमणीयता प्रयोजका अलंकाराः, अर्थात जो रमणीय अर्थ को प्रयोजित करे, जो रमणीय अर्थ को उत्पन्न करे, वही काव्य का प्रमुख तत्व है। तो उन्होंने अलंकारों को काव्य के रमणीय अर्थ को उत्पन्न करने वाला बतलाया।
आचार्य विश्वेश्वर पंडित के अनुसार तम बिना शब्द सौंदर्यमपि नास्ति मनोहरम, कि उसके बिना, किसके बिना? अलंकार के बिना। अलंकार के बिना सौंदर्य शब्दों का जो सौंदर्य है वह मनोहर नहीं होता है। यह तो सर्वविदित है कि अनुप्रास आदि अलंकारों का, शब्दालंकारों के प्रयोग से ही काव्य में सौंदर्य का बोध होता है, सुंदरता दिखलाई पड़ती है। अर्थालंकारों में तो अर्थ से चमत्कार होता है, लेकिन शब्दालंकारों में शब्दों के प्रयोग से, जिसमें एक ही शब्दों के कई अर्थों में प्रयोग होते हैं, उससे सौंदर्य बोध होता है। आचार्य विश्वनाथ के अनुसार, इनके अनुसार जो काव्य का लक्षण है कि शब्दार्थयोरस्थिरा ये धर्माः शोभातिशायिनः रसादीनम उपकुर्वन्तो अलंकारोस्तंगा अंगदादिवत। उनके अनुसार जैसे उन्होंने कहा कि शब्दार्थयोर अस्थिरा ये धर्मा, कि अलंकार जो होते हैं ये काव्य के क्या है, अस्थिर धर्म है। कि जैसे आभूषण शरीर की शोभा के उत्कर्षाधायक होते हैं, जैसे आभूषण शरीर की सुंदरता को बढ़ाने वाले होते हैं, उसी प्रकार अलंकार भी काव्य के आत्मभूत रस के उत्कर्षाधायक होते हैं। ये काव्य के अस्थिर धर्म है, रस की अनुभूति में यह सहायक होते हैं। आचार्य विश्वनाथ ने भी अलंकार को काव्य का अस्थिर धर्म माना है, स्थिर धर्म नहीं, प्रमुख तत्व नहीं माना है। उन्होंने भी प्रमुख तत्व किसको माना है? आत्मभूत रस। अर्थात आचार्य विश्वनाथ ने काव्य के प्राणभूत तत्व के रूप में रस को ही प्रमुख माना है और उस रस के उत्कर्ष में सहायक होने के लिए अलंकार को महत्वपूर्ण माना है। इसीलिए उन्होंने अपने काव्य में अलंकार को काव्य का अस्थिर धर्म कहा है। उनके अनुसार गुण भी काव्य के उत्कर्षाधायक तत्व होते हैं, किंतु ये काव्य के प्राणभूत तत्व रस के स्थिर धर्म होते हैं। अर्थात यह गुण जो है वो स्थिर धर्म है और अलंकार क्या है, ये अस्थिर है, जो स्थिर रहने वाला नहीं होता है। अब हम अलंकार की व्युत्पत्ति दो प्रकार से कर सकते हैं। एक भाव पक्ष जो है कि अलंकृति ही अलंकार, जो सौंदर्य बोधक है वह अलंकार है, और जो करण व्युत्पन्न पक्ष है कि अलंक्रियते अनेन इति अलंकार, जिससे हम सुशोभित होते हैं वह अलंकार है, जो हमारी शोभा को बढ़ाता है जिसके द्वारा, वह अलंकार कहा जाता है। अब अलंकारों के भेद के संदर्भ में वर्णन है। प्रायः सभी आचार्यों ने अपने अपने विचारों से अलंकारों के अलग-अलग भेद किए हैं। किसी ने शब्दालंकार, किसी ने अर्थालंकार, किसी ने उभयालंकार आदि के रूप में अलंकारों का भेद किया है। प्रायः अलंकार दो प्रकार का होता है, शब्दालंकार और अर्थालंकार। किंतु आचार्य विश्वनाथ ने अपने ग्रंथ में शब्दार्थालंकार के रूप में तीसरे अलंकार का भी प्रयोग किया है। उन्होंने शब्दार्थालंकार के रूप में एकमात्र पुनरुक्त वदाभास अलंकार का वर्णन किया है। अब यह शब्दालंकार क्या है, अर्थालंकार क्या है, शब्दार्थालंकार क्या है, इस पे हम आगे चर्चा करेंगे। तो शब्दालंकार किसे कहते हैं? जो अलंकार शब्द के आश्रित होते हैं वे शब्दालंकार कहलाते हैं। अर्थात जो शब्द परिवृत्त सहत्वम, अर्थात जो शब्द के परिवर्तन को सहन नहीं करता है, अर्थात जिस अलंकार में शब्द के परिवर्तित होते ही उसकी सत्ता नष्ट हो जाए, उसका प्रभाव नष्ट हो जाए, वहाँ शब्दालंकार होते हैं। शब्दालंकारों की सामान्य पहचान ये है कि आप उसके शब्दों में प्रयोग नहीं, परिवर्तन नहीं कर सकते, यहाँ तक कि उसके, उसमें पर्यायवाची पदों का भी आप प्रयोग नहीं कर सकते। इसीलिए इसका लक्षण है शब्द परिवृत्त सहत्वम, जो अपने में शब्द के परिवर्तन को सहन नहीं कर सकता है। अर्थात इस अलंकार में, शब्दालंकारों में आप शब्द को परिवर्तित नहीं कर सकते हैं, शब्द वही होंगे। यदि आप शब्दों में परिवर्तन करते हैं तो उसकी सत्ता नष्ट हो जाती है, वे शब्दालंकार नहीं होते हैं। अब अर्थालंकारों के विषय में चर्चा करते हैं कि अर्थालंकार किसे कहते हैं। जो अलंकार अर्थ के आश्रित होते हैं, एक होता है शब्द के आश्रित और दूसरा है अर्थ के आश्रित। शब्दालंकार शब्दाश्रित होता है, अर्थालंकार जो अलंकार अर्थ के आश्रित होते हैं वे अर्थालंकार कहलाते हैं। जो शब्द परिवृत्ति सहत्वम, अर्थात जो शब्द परिवर्तन को सहन करते हैं। अर्थालंकारों की पहचान यह है कि आप उनके प्रयुक्त शब्दों के स्थान पर किसी अन्य पर्यायवाची शब्द का प्रयोग कर सकते हैं, उसके स्थान पर पर्यायवाचक शब्दों के प्रयोग को स्वीकार कर लेते हैं। जब तक अर्थ परिवर्तन नहीं होता तब तक अर्थालंकार की सत्ता रहती है। अर्थात अर्थालंकारों में शब्द परिवर्तन हो सकता है, लेकिन अर्थ परिवर्तन नहीं हो सकता है। अर्थालंकारों में यदि आप अर्थ में परिवर्तन कर देंगे तो वह भी नष्ट हो जाता है। आप उसमें केवल शब्दों का परिवर्तन कर सकते हैं। इसीलिए अर्थालंकार का जो लक्षण है वह है शब्द परिवृत्त सहत्वम, जो शब्द के परिवर्तन को सहन कर लेता है, अर्थात उसके स्थान पर हम पर्यायवाची पदों का प्रयोग कर सकते हैं।
अब हम इतनी चर्चा अलंकारों पे किए हैं। अलंकारों का प्रयोजन क्या है, हम किस लिए अलंकारों का प्रयोग करते हैं? तो कह रहे हैं उक्ति वैचित्र्य ही अलंकार का प्राणभूत तत्व होता है। जो विचित्रता है आपके कथन में, जो अलंकार प्रियता है, आपके कथन कहने का जो तरीका है, जिस भाव से आप बात कहते हैं, वह बात ही, वह उसमें प्रयुक्त आपके कहने कहने का जो तरीका होता है और उसके लिए प्रयुक्त जो शब्द है और वह शब्द जिस अलंकार में जो जो शब्द प्रयुक्त होता है वह शब्द ही अलंकार का प्राणभूत तत्व होता है। उक्ति की विचित्रता अर्थात कहने की शैली का जो अंतर है और वह शैली शब्दों से ही आती है कि आप किस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करके काव्य को सरस बनाते हैं, आनंददायक बनाते हैं। तो कह रहे हैं जिस वाक्य में उक्ति वैचित्र्य हो, चमत्कार हो, जिसको सुनने में आनंद की उत्पत्ति हो, जिसको पढ़ने में आनंद की उत्पत्ति हो। शब्दालंकार में तो शब्दों को पढ़ने में ही आनंद आता है। कई श्लोक हैं स्वच्छंदोच्छल दक्ष कच्छ को रक्षा, इसमें देखेंगे कि शब्दों का चमत्कार है। तो जिस वाक्य में उक्ति वैचित्र्य हो, चमत्कार हो, वहाँ आनंद की प्राप्ति होती है और वही अलंकार का प्राणभूत तत्व है, वही अलंकार का प्रमुख प्रयोजन है कि उक्ति वैचित्रता के माध्यम से हमें आनंद की अनुभूति हो। अब आपको अलंकारों के विषय में बतलाया गया। अलंकार तीन प्रकार के होते हैं, शब्दालंकार, अर्थालंकार और शब्दार्थालंकार। तो शब्दार्थालंकार किसे कहते हैं कि शब्दार्थालंकार में इसमें शब्द और अर्थ दोनों का प्राधान्य रहता है। अर्थात शब्दार्था शब्दालंकार में केवल शब्द का, अर्थालंकार में अर्थ का, किंतु शब्दार्थालंकार में शब्द और अर्थ दोनों का प्रधान रहते हैं। इसमें शब्द का परिवर्तन हो सकता है किंतु अर्थ में परिवर्तन नहीं हो सकता। यहाँ ये ध्यान देने वाली बात है कि जब हम शब्दालंकार पे चर्चा किए थे तो शब्दालंकार में शब्द अपने परिवर्तन को सहन नहीं करता है, लेकिन वही शब्दालंकार जब शब्दार्थालंकार में प्रयोग होता है तो यह अपने में शब्द के परिवर्तन को सह सकता है। अर्थात इसमें शब्दार्थालंकार में शब्द का परिवर्तन हो सकता है किंतु अर्थ में परिवर्तन नहीं हो सकता है। इसलिए कहा जाता है कि शब्दार्थालंकार में दोनों की प्रधानता होती है, शब्दालंकार और अर्थालंकार की, शब्द और अर्थ दोनों की प्रधानता होती है। और इस अलंकार का केवल एकमात्र उदाहरण है पुनरुक्त वदाभास, एकमात्र अलंकार है जो शब्दार्थालंकार में के रूप में पाया जाता है। आगे हम अलंकारों का वर्णन करेंगे।
सबसे पहले हम शब्दार्थालंकार के रूप में पुनरुक्त वदाभास अलंकार का वर्णन करते हैं। इस अलंकार का लक्षण है, आपाततो यदर्थस्य पौनरुक्तेन भासनम पुनरुक्तवदाभासः स भिन्नाकार शब्दगः। अर्थात पुनरुक्तवदाभास वह अलंकार है जिसमें अर्थ वस्तुतः तो नहीं, किंतु आपाततः पुनरुक्तवत प्रतीत हुआ करता है। अर्थात इसमें शब्द वा, अर्थ वास्तविक रूप से तो परिवर्तित नहीं होता है, किंतु यह हमको प्रतीत होता है, जिसमें अर्थ वस्तुतः तो नहीं किंतु आपाततः पुनरुक्तवत पुनरावृत्ति के समान प्रतीत हुआ करता है, और वह शब्द भिन्न आकार अथवा स्वरूप के हुआ करते हैं। इनके शब्दों का प्रयोग तो परिवर्तन तो होता है, लेकिन वह वस्तुतः नहीं होता है, वह आपाततः पुनरावृत्ति की समान प्रतीत होता है कि इसमें पुनरावृत्ति हुआ है, किंतु वास्तविक रूप में उसमें पुनरावृत्ति नहीं होता है। इसका उदाहरण है भुजंग कुंडली व्यक्त व्यक्त शश शिशु शुभ्रांशु शीतगुह जगंत्यपि सदा पाया दव्याचेतो हरः शिवः। यहाँ इस श्लोक में यह पुनरुक्त वदाभास है, क्योंकि यहाँ जो भुजंग कुंडली और शशि शुभ्रांश शीतगुह आदि जो शब्द प्रयोग किया गया है, यह दोनों शब्द आपाततः भुजंग कुंडली और शशि शुभ्रांश शीतगुह आदि जो शब्द हैं, वह भुजंग कुंडली अर्थात सर्प और शशि शुभ्रांश शीतगुह, यहाँ शशि चंद्रमा को कहा, कहा जाता है, तो ये यहाँ पे दोनों जो प्रयोग किए गए हैं भुजंग कुंडली और शशि शुभ्रांश शीतगुह आदि शब्द सर्प अथवा चंद्र रूप अर्थ के ही अभिधायक होने से पुनरुक्त से प्रतीत होते हैं। वस्तुतः यह सर्प और चंद्रमा के लिए ही अभिधायक प्रयोग होने से यह पुनरुक्त से प्रतीत हो रहे हैं। धन्यवाद।